Hello everyone, welcome back to my channel Akshu Aadi vlogs. I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइस अभी स्टार्ट हो चुका है न्यू वीडियो और आज के वीडियो में भी हम राजा भैया के बारे में बात करने वाले हैं। राजा भैया को मैंने काफ़ी सारे वीडियोस उनके ऊपर बनाए हैं जिसमें मैंने उनसे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी कि वो अपने घर जाएं, अपने मॉम एंड डैड से या मम्मी पापा से बातचीत करें और जो भी उनके बीच में इश्यूज़ हैं उनको क्लियर करें। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि अगेन मैंने एक वीडियो राजा भैया का देखा है जिसमें कि वो बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं, उनकी वाइफ हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रही हैं और वो बोल रहे हैं कि हम लोग काफ़ी जो है यहाँ पर प्रॉब्लम्स में हैं जहाँ पर वो रह रहे हैं इस टाइम पे। और प्रॉब्लम उनकी क्या है कि उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें करनी पड़ रही हैं जो उनकी बिहार की आईडी है उसकी वजह से, तो वो कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं वहाँ पे, आ, कोई भी चीज़ ऐसी वो नहीं कर पा रहे हैं जिसमें मतलब उनका जो भी कुछ काम है वो कुछ भी नहीं कर पा रहे उस आईडी की वजह से। तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा रो रो कर रिक्वेस्ट की है अपने फ़ैन से कि वो उनको सपोर्ट करें। और मतलब अगर मैं सीधे और साफ शब्दों साफ शब्दों में बोलूं तो राजा भैया चाहते हैं कि उनके फैंस जो हैं, उनके फॉलोअर्स, उनके सब्सक्राइबर जो हैं वो उनको इतना सपोर्ट करें, इस हद तक सपोर्ट करें कि वो भी बड़े बड़े जो यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने अभी हाल फिलहाल में अपने घर बनवाए हैं, नए नए जो घर हैं वो खड़े किए हैं यूट्यूब की कमाई से, तो राजा भैया चाहते हैं कि ऐसे ही वो भी अपना एक खुद का घर यानी कि बड़ा सा बंगला रेडी कर लें यूट्यूब की कमाई से। तो इस वजह से वो यहाँ पर जो है आ, आ, अपने ऑडियंस के सामने एक और नया वीडियो लेकर आए हैं जिसमें वो रो रो कर कह रहे हैं कि हम बहुत मुसीबत में हैं, हमारी हेल्प करो। तो जो भी उनकी ऑडियंस है, भाई देखो मैं नहीं बोल रही हूँ ये चीज़, तो प्लीज़ मेरे वीडियो में आके उल्टे सीधे कमेंट मत करना। जो मैं देख रही हूँ मैं सिर्फ वही चीज़ बोल रही हूँ। वैसे तो मुझे मतलब नहीं कि मैं किसी के फटे में टांग अड़ाऊँ, ना मैं करना चाहती ये चीज़, लेकिन फिर मैं वही बोलूँगी कि लोग यहाँ पर क्या क्यों किस लिए कर रहे हैं वो सभी जानते हैं। और अगर मैं ऐसा कुछ करूँ तो उसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन मेरा मोटिव ये नहीं है कि मैं किसी को हर्ट करूँ। तो इसलिए मैंने अपने पहले भी किसी वीडियो में कोई भी ऐसी गलत वर्ड या गलत बात राजा भैया के लिए या किसी के लिए भी यूज़ नहीं की है और ना ही मैं यूज़ करूँगी भद्दे वर्ड या कुछ कुछ भी ऐसा जिससे उनको हर्ट हो। लेकिन मैं एक चीज़ बोलना चाहती हूँ फिर भी आ, बिना गलत वर्ड बोले हुए, और केवल थोड़ा सा समझाना चाहती हूँ कुछ अगर, हाँ लेकिन ये भी है कि अगर आपको मेरी कोई भी चीज़ बुरी लगती है तो उसके लिए मैं आपसे पहले ही सॉरी मांग लेती हूँ, और फिर ये ना बोले आपके मतलब कुछ भी बोल दिया और ये वो। तो अगर मेरे मुंह से कोई भी वर्ड आपको ऐसा लगे कि आपको हर्ट कर गया है तो उसके लिए I am sorry, लेकिन जो चीज़ मुझे लग रही है सिर्फ मैं वही बोल रही हूँ। और हो सकता है ये चीज़ आपके सब्सक्राइबर को भी लग रही हो, क्योंकि जिस तरीके के कमेंट्स आपकी वीडियो पर आ रहे हैं उससे साफ जाहिर होता है कि सब्सक्राइबर जो है वो अच्छी तरह से समझ चुके हैं आपकी फीलिंग्स को। जो आप फीलिंग्स यहाँ पर दिखाना नहीं चाहते हो, जो आप दिखा रहे हो वो जेन्युइन नहीं है, वो मुझे नहीं लगता वो जेन्युइन फीलिंग है। और आप सीधे शब्दों में ये चीज़ नहीं बोल सकते, इस वजह से आप ये सब कर रहे हो। और अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले ही उनके मम्मी का भी एक वीडियो आया था, जो कि मैंने वो भी शेयर किया था। तो उसमें उनकी मम्मी बोल रही थी कि उनको पैसों की ज़रूरत है और अकाउंट नंबर वगैरह भी उनका दिया गया था। तो जाहिर सी बात है कि उनको पैसों की ज़रूरत हो सकती है, चलो मैं मानती हूँ उनको पैसों की ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि भाई उनका इकलौता बेटा है और वही है जो घर का खर्चा चला रहा था। लेकिन जब वही घर छोड़कर चला गया तो फिर उनके घर का खर्च कौन चलाएगा और कैसे चलेगा। तो उनकी मैं फीलिंग्स और उनकी जो परेशानी प्रॉब्लम्स हैं वो मैं समझ सकती हूँ, उनकी प्रॉब्लम्स परेशानी सब जेन्युइन है। लेकिन राजा भैया की परेशानी प्रॉब्लम्स जेन्युइन कैसे हो सकती है, मुझे नहीं लगता, क्योंकि वो खुद एक यूट्यूबर हैं और वो खुद कमा रहे हैं, खुद इनकम कर रहे हैं। तो क्या वो उनके पास इतना साधन नहीं है कि वो आ, कोई अच्छी जगह या कोई अच्छा सा रूम लेकर रह सकें? आ, जिस तरह से वो गोवा वगैरह घूमने गए, तो जाहिर सी बात है कि वो एक रूम भी अफोर्ड कर सकते हैं, एक अच्छा सा रूम भी अफोर्ड कर सकते हैं। तो उनको अभी घर की ज़रूरत क्या है? और फिर दूसरी बात, उनका खुद का घर है, वो घर किसी का नहीं है। और जाहिर सी बात है कि जो घर होता है माँ बाप का वो बेटे का ही होता है, वो बेटियों का नहीं होता है। तो ऐसा नहीं है। और राजा भैया बोल रहे थे कि प्लॉट खरीद लिया जमाई दामाद के नाम में, बेटी के नाम में, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आ, मुझे नहीं लगता कि कोई भी माँ बाप जो है वो ऐसा करेगा कि अपने लड़के को छोड़कर लड़कियों को सब चीज़ देगा, ऐसा नहीं है, मुझे नहीं लगता। तो फिर आगे अपनी अपनी सोच है। और जो भी लोग मेरा वीडियो देखें तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि आपकी भी बहनें होंगी और उन बहनों के भाई भी होंगे, तो क्या ये आपको लगता है कि कोई भी पेरेंट्स अपने बेटे के रहते हुए अपनी बेटी को दे सकता है ये एक प्लॉट वगैरह जो भी है, ज़मीन जायदाद या घर उसके नाम में कर सकता है अपने बेटे के रहते हुए? हाँ, ये बात एक और है, अगर बेटा नालायक निकल जाता है तो कर सकते हैं। लेकिन राजा भैया काफ़ी अच्छे बेटे थे, जहाँ तक कि मैं वीडियोस में जानती हूँ, तो काफ़ी अच्छे बेटे थे, काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोस आती थी, काफ़ी फ़नी वीडियोस वो अपनी फैमिली के साथ बनाते थे। लेकिन रिसेंटली ऐसा क्या हो गया उनकी शादी के बाद कि चीज़ें बदल गई, चीज़ें बहुत बदल गई। तो फिर आगे तो अपना अपना दिमाग है, अपनी सोच है कि कौन क्या सोचता है, लेकिन मैं फिर भी बोलूँगी कि राजा भैया इस तरीके से पैसे कमाने का कोई भी मतलब नहीं है। अगर आप इस तरीके से पैसे कमाना चाहते हो तो वो बहुत ज़्यादा गलत है। देखो माँ बाप की जो दुआएं होती हैं अगर वो हमें मिल जाती हैं ना तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात होती है। और माँ बाप जब खुश होकर दुआएं देते हैं ना तो हमेशा बच्चे आगे ही बढ़ते हैं, वो पीछे कभी नहीं गिरते। और जहाँ तक मैं जानती हूँ तो वहाँ तक आपके माँ बाप और आपकी बहन की वजह से ही आप आगे बढ़े हो, क्योंकि आपने अपनी फैमिली को इन्वॉल्व किया वीडियोज़ में, इस वजह से आप आगे बढ़े हो। तो अचानक से क्या हुआ समझ नहीं आ रहा है, लेकिन जिस तरीके से वो पैसे कमाने की कोशिश कर रहे हैं या वीडियोस बना रहे हैं कि जो भी है, तो भैया देखो माँ बाप उनके बहुत रो रहे हैं, बहुत तड़प रहे हैं और वो बुज़ुर्ग हैं, ये कि मैं हर वीडियो में बोल चुकी हूँ और आ, उनको कितनी तकलीफ़ है इस चीज़ से, अब आप खुद सोचो। पर मैं फिर भी हाँ एक बात बोलूँगी कि बेशक उनकी माँ आज बहुत ज़्यादा दुखी हैं, लेकिन बद्दुआ उनके मन से जो है ना अपने बेटे के लिए वो आज भी नहीं निकल रही होगी और कभी लाइफ में निकलेगी भी नहीं, क्योंकि जो माँ होती है ना वो चीज़ ही ऐसी होती है, उसके साथ आप कितना भी गलत कर लोगे लेकिन वो अपनी संतान को कभी बद्दुआ नहीं देती। तो भैया मैं बस इतना ही बोलूँगी आपसे कि फिर से मैं बस वही वर्ड दोहराऊँगी कि आप अपने घर जाओ, देखो सब कुछ ठीक हो सकता है, ऐसा नहीं है आप करने की कोशिश करोगे तो सब ठीक हो सकता है। और फिर आपका खुद का घर है तो आपको नए घर की क्या ज़रूरत है जो आप ऑडियंस के सामने आकर इस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं। तो चलिए गाइज़, मेरा जो मतलब था वो सिर्फ एक समझाने के मतलब से ही वीडियो बनाया था मैंने, और मैं यही कर रही हूँ। मैंने जितने भी वीडियोस अब तक राजा भैया के लिए बनाए हैं वो सिर्फ उनके उनको समझाने के लिए ही बनाए हैं। I hope कि उन्होंने मेरा कोई वीडियो देखा भी हो और पता नहीं उनको कुछ समझ आया या नहीं आया, लेकिन फिर भी मैं अपने ऑडियंस से या जो भी मेरा वीडियो देखे या राजा भैया तक भी मेरा वीडियो पहुँचे तो मैं पहले ही दिल से सॉरी मांगती हूँ कि अगर मुझसे कोई गलती हुई हो या मेरे मुँह से कोई गलत वर्ड निकला हो आ, किसी के लिए भी और किसी को अगर हर्ट हुआ हो मेरे वर्ड की वजह से, तो उसके लिए मैं आपसे पहले ही सॉरी मांगती हूँ। वैसे जहाँ तक मेरा ख्याल है तो मैंने ऐसा कोई भी वर्ड यूज़ नहीं किया है किसी के लिए भी। और हाँ, मैं फिर भी वाइफ से उनकी से यही बोलूँगी कि अगर आप चाहो तो सब कुछ ठीक हो सकता है, तो प्लीज़ राजा भैया को समझाइए अपना और उनका गुस्सा थोड़ा शांत कीजिए। बुज़ुर्ग हैं आपके सास ससुर, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, देखो सभी फैमिलीज़ में होता है, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा एडजस्ट करने की कोशिश करें, तो थोड़ा सा उनको भी टाइम दें कि वो आपके साथ में एडजस्ट कर सकें। सब चीज़ें सही हो जाएंगी टाइम के साथ में अगर आप उनको प्यार देंगी और सब ठीक हो जाएगा। तो चलिए गाइज़, आज का वीडियो बस यहीं तक का था और फुल सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को भी। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।